हेलो एवरिवन देस नकित एहमद क्रिकेट इन्पेटनस कोच अगर आप मेरे चेनल पहने हैं दोस्तो तो प्लीज सबस्क्राइब कीजी क्योंकि ऐसे इसे क्रिकेट वीडियो जेंड रिल्स हम हमेशा लाते रहते हैं मेरे दोस्तों आज की जो हमारी टापिक है आज की जो हमारी वीडियो है वो है कि हम टेनस बॉल के साथ के से लेक ब्रेक बॉलिंग और उसकी जो विरियेशन से टाप स्पिन गुगली वो डाल सकते है तो मैं आज आज आप लोगों के बाद साथ बात करूंगा मेरे दोस्तों ग्रिप्स रेहिए हो उसकी जो आपकी जो रि onun चाहिए हो और आपकी जो रीलीज होने चाहिए हो तो आप क्या करोइए मेरे दोस्तों के वीडियो का आखिर तक कि आप आप लोगों को पता चली के वीडियो दरgens li lives तो सबसे पहले आते हैं मेरे दोस्तों सेंपल लेक ब्रेक बालिंग के तरफ तेनस बाल क्रिकेट में तो उसके लिए ग्रिप आप लोगों ने कैसे करना है मेरे दोस्तों के जैसा कि आप लोग देख रहे हैं तेनस बाल की सीम को तो आपने सीम पे इन 3 पेंगर को रिंग पेंगर, मीडल पेंगर और इंडिक्स पेंगर को fix कर दिना है इसके बाट आप लोगोंने क्या करना है मेरे दोस्टों यहत्यों हो गई ग्रिप की बाद अब यहांते हैं मेरे दोस्तों रेस्ट पोजीशन के बाद रिस्क पॉजिशन के बाद तो रिस्क पॉजिशन आपकी क्या होनी चाहिए मेरे दोस्तों कि जब आप लोग बारिंग करना चाहिए तो आप जब यहां से आप रिलीस करना चाहिए तो आपकी जो यह बेक आप पाम है वो होनी चाहिए मिडान के तरफ आपकी यह जो बेक काम है वो होनी चाहिए मिडान के तरफ और आपकी जो वाल की जो सीम है वो होनी चाहिए फस्ट श्लीप के तरफ और इसी तरह के से आप लोगों ने बॉल को रिलीस कर देना है और आपकी बॉल के साथ जो आखिरी कांटेक्ट होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपकी रिंगर की लेकिन क्या करना है मेरे दोस्तों आपकी line क्या होनी चाहिए और length क्या होनी चाहिए इस के लिए तो आपकी length होनी चाहिए मेरे दोस्तों leg stump पे और middle stump पे ताकि वहाँ पे batsman की blind spot बनी और अगर बाल break हो तो वह उसको कापी मुश्किल हो केलने में अगर आप stump पे करोगे मेरे दोस्तों और बाल ब्रेक भी करेगा तो यह एक तो वह बाहर का बाल होगा उसको केलने में उसको बहुत ही ज्याद आसानी होगी और दुसरा आपका जो बाल है वह वायड भी हो सकता है तो आपने क्या करना है कि लेक ब्रेक को हमेशा के लिए आपने लिग स्टम और मिडल है क्या कंडिया की टरहा वाइंग है यह ब्रेक के एक्शन ओट अईक ब्लग के ग्रीप में इसमें क्या होता है मेरे दोस्तों के वह ब्रेक नहीं करता वह सीधवा आता है लेकिन फोड़ा एक्स्ट्रा बांस करता है तो मैं आप लोगों को बदा तरह सेंट चलू तो उसकी यह तो हो गई simple leg break की तरह लेकिन आभी आपने क्या करना है मेरे दोस्तों कि release at the point of release आपकी wrist position leg break में आपकी जो बेक आप पाम थी वो आपकी ती पाम मिड़ान के तरफ लेकिन top spin में आपकी जो बेक आप पाम है वो होगी आपकी तरफ वो पेस करीगी आपकी तरफ और leg break में ज तो बाल की seam होगी इसमें जो आपकी बाल की seam होगी मेरे दोस्तों वो होगी batsman के तरफ आपने batsman के तरफ बाल की grip को release करना है तो आपकी जो बाल है वो इस ही वे में फ्लेवल करेगा सीधा seam के साथ तो जब बाल पड़ेगा पीछ पे तो definitely मेरे दोस्तों वो क्या करेगा कि बाल ब्रेक नहीं होगा बलकि सीध आएगा और तोड़ा extra bounce के साथ तो यह थी मेरे दोस्तों इसके लिए जो बेहतरीन 9 है टाप स्पिन के लिए जो बेहतरीन 9 है वो है मेरे दोस्तों wicket wicket या